अगर हम एक बहुत ही सुंदर नोट्स बनाते हैं, चाहे स्कूल में हो, ट्यूशन में हो, या फिर अगर हम खुद से नोट्स बनाते हैं, तो नोट्स हमारा इतना सुंदर बनना चाहिए। अगर हम काफ़ी अच्छा नोट्स बनाते हैं तो हमारा एग्ज़ाम में अच्छा Marks आएगा, यानी कि हम एग्ज़ाम में अच्छा खासा करके आएंगे, 95% ला सकते हैं। क्योंकि बहुत सारे ऐसे स्टूडेंटों को आप देखोगे कि उनका नोट्स अगर आप देखोगे तो इतना सुंदर लगेगा, बिल्कुल कलरफुल पेन से लिखा गया होता है, अलग-अलग हेडिंग्स जो है आपकी अलग-अलग कलर से, अलग-अलग पेन से लिखी गई होती है, बिल्कुल उसे एक एक हेडिंग में इतना एक्सप्लेन करके लिखा गया होता है, बिल्कुल पॉइंट वाइज पॉइंट लिखा गया होता है, कोई भी चीज़ मिस नहीं होती है और बिल्कुल क्लियर होता है। कहने का मतलब नोट्स उनका इतना देख करके सुंदर लगता है कि मतलब मन खुश हो जाता है। तो बहुत लोगों का मानना ये है कि अगर हम नोट्स काफ़ी अच्छा बनाएंगे, नोट्स हमारा बहुत सुंदर लगेगा, तो हम एग्ज़ाम में 95%, 95% एबव ला सकते हैं। तो जो ऐसे स्टूडेंट हैं कि अगर वो ये सोचते हैं कि हमारा नोट्स अच्छा रहेगा, हम अच्छा नोट्स बनाएंगे, चाहे ट्यूशन में हो या फिर स्कूल कॉलेज में हो, तो वो अच्छा नंबर ला पाएंगे। तो ये बिल्कुल रॉन्ग है, बिल्कुल गलत है। यार ऐसा थोड़े है कि अगर हम सुंदर नोट्स बनाएंगे तो हमें कहीं कंपटीशन में नोट्स दिखाना है, यानी कि नोट्स की कंपटीशन चल रही है, उसकी रेस चल रही है कि हमारा नोट्स सबसे बेहतर है, जिसका नोट्स सबसे बेहतर रहेगा उसे सबसे ज़्यादा Marks मिलेंगे। ऐसा थोड़े होता है कि नोट्स आप अच्छा बनाओगे, बिल्कुल कलरफुल पेन से लिखोगे, नोट्स को कहीं आप प्रदर्शनी में ले जा रहे हो, कहीं प्रदर्शनी लगी हुई है वहाँ पर अगर आप दिखाते हो तो आपके नोट्स देख करके अच्छे Marks मिल जाएंगे। नहीं, ऐसा नहीं होता है। नोट्स आप चाहे कैसा भी बनाओ ये मायने नहीं रखता है। आप एग्जाम में कैसा करके आते हो, क्वेश्चन अटेम्प्ट करते हो कि नहीं करते हो, कितने क्वेश्चन करते हो, कैसा लिख रहे हो, वहाँ पर डिपेंड होता है कि आपको कितना Marks मिलेगा, कितना परसेंटेज आपका आएगा, ना कि आपके नोट्स पे डिपेंड करता है कि आप नोट्स में क्या-क्या चीज़ें लिखे हो। नोट्स पे चलो मान लेते हैं कि नोट्स में आपने बहुत ज़्यादा चीज़ें लिखी हुई है, बिल्कुल पूरा भर भर के आपने लिखा है, एक भी पॉइंट नहीं छोड़ा है, पर आपने याद कितना किया है। और एक बात और हम आपको बता दें कि ये जो घटना है ये हमारे साथ खुद घटी है, यानी कि हम जब पढ़ रहे थे अपने कॉलेज में तो मेरी एक फ्रेंड थी, उसने उसका नोट्स जो था मतलब इतना सुंदर था, वो बायो की स्टूडेंट थी, खैर मैंने, मैंने उसका नोट्स देखा था, उसका जो नोट्स था बिल्कुल एकदम कलरफुल नोट्स था, इतना एक एक हेडिंग जो है उसकी एकदम अलग-अलग पेन से लिखी गई थी, मतलब देख के भी बहुत ज़्यादा सुंदर लग रहा था कि कितना सुंदर है। फिगर्स जो उसने बनाया था जैसे लग रहा था कि बिल्कुल छाप दिया गया है, बिल्कुल कितना टाइम लगा होगा उसको बनाने में, नोट्स तैयार करने में बहुत ज़्यादा, I hope कि उसे बहुत ज़्यादा टाइम लगा होगा। लेकिन एग्ज़ाम में उसके कम Marks आते थे। ऐसा नहीं कि नोट्स उसका अच्छा था एग्ज़ाम में कम ज़्यादा Marks आता था, नहीं, नोट्स उसके काफ़ी बेहतर थे, सुंदर थे, लेकिन एग्ज़ाम में कम Marks आता था। ऐसा क्यों? उसके तो नोट्स बेहतर थे ना, तो एग्ज़ाम में अच्छे Marks आने चाहिए। तो ये मायने नहीं रखता है आप कितना याद कर रहे हो, आप उस चीज़ को कितना समझ रहे हो और आप एग्ज़ाम में क्या करके आए हो, इस पे डिपेंड करता है। तो जो लोग नोट्स के पीछे भागते हैं, नोट्स बनाने के चक्कर में अपना टाइम वेस्ट करते हैं, नोट्स बनाओ, हम ऐसा नहीं करें कि नोट्स नहीं बनाओ, नोट्स आपको बनाना कंपलसरी है, नोट्स भी आपके पास होना चाहिए। पर कैसा नोट्स होना चाहिए? एक स्मार्ट नोट होना चाहिए। एक आप मिनी नोट्स बनाओ जिसमें कि आप पॉइंट वाइज लिखो, जो भी चीज़ याद कर रहे हो, जिस भी चैप्टर को आप पढ़ रहे हो उसका पॉइंट वाइज लिखो, फ्लो चार्ट के माध्यम से तैयार करो, फ्लो चार्ट उसमें बनाओ, ग्राफ बनाओ कि आप ये हेडिंग पढ़ रहे हो तो इस हेडिंग में कितने सब हेडिंग्स है, उस सब हेडिंग में क्या क्या चीज़ें आपको बताई जा रही है, उसे पॉइंट वाइज समझने की कोशिश करो और उस पॉइंट को आप एक फ्लो चार्ट में कन्वर्ट करो, ग्राफ में कन्वर्ट करो और वो चीज़ आप अपने नोट्स में बनाओ। यानी कि जब आप नोट्स खोलो तो दो ही पेज में आपका क्लियर हो जाए कि आपका ये चैप्टर, एक चैप्टर आपका कंप्लीट होना चाहिए कि मैंने एक चैप्टर में ये सारी चीज़ें पढ़ी और कम टाइम में कम पेज में आप उसे पढ़ सको। यानी कि आपके पास पाँच मिनट का टाइम है मान लो, और आपने एक चैप्टर कंप्लीट करा है और पाँच मिनट में आपको पूरा चैप्टर कंप्लीट करना है नोट्स के माध्यम से। तो आपका नोट्स ऐसा होना चाहिए, एक चार्ट होना चाहिए, ग्राफ होना चाहिए, ताकि आप उस चार्ट उस ग्राफ को देखो तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें समझ में आ जाए, ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें कवर हो जाए, ऐसा आपका नोट्स होना चाहिए। तो आपके पास एक मिनी नोट्स होना चाहिए जो कि पॉइंट वाइज होना चाहिए। अब ऐसा नहीं कि आप अपना ज़्यादा से ज़्यादा टाइम वेस्ट कर दो नोट्स बनाने में, क्योंकि यार नोट्स की रेस नहीं चल रही है, कोई कंपटीशन नहीं है, हमें एग्ज़ाम अच्छा करना है, अच्छे परसेंटेज लाने हैं, ये चीज़ करना है। नोट्स से हमें बस हमें जो है एक डायरेक्शन मिलता है, क्योंकि हमें बुक नहीं पढ़नी पड़ेगी, हम जो भी चीज़ें पढ़ चुके हैं, बुक्स पढ़ चुके हैं, बस उनमें उसे हमें एक नज़र देखना है। तो इसके लिए हम अपना नोट्स तैयार करते हैं ताकि कम टाइम में हम वो चीज़ कवर कर पाएँ। तो आप अपनी स्टडी स्मार्ट तरीके से करना सीखो, ना कि लेंदी तरीके से। आपका लार्ज नोट नहीं होना चाहिए, मिनी नोट्स होना चाहिए।